वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों यहाँ से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस घंटी के बटन को यहाँ से प्रेस कर दें। हेलो दोस्तों, gk rife यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप whatsapp पे एचडी क्वालिटी की इमेज कैसे भेज सकते हैं। जब आप अपनी whatsapp पे कोई भी एचडी क्वालिटी की इमेज भेजते हैं तो क्या होता है कि जब आप किसी के पास इमेज भेजते हैं, अपने दोस्त हो या फिर रिलेटिव हो, तो उनके पास जब वो इमेज जाती है तो इमेज की quality डिक्रीज़ हो जाती है, इमेज की quality बिगड़ जाती है। तो दोस्तों आज मैं आपको वो फीचर्स बताऊंगा, वो तरीका बताऊंगा जिससे आप अपनी इमेज को सेम टू सेम साइज़ में जब आप अपने फ्रेंड या रिलेटिव को भेजते हैं तो उसकी साइज़ या quality बिल्कुल भी डिक्रीज़ नहीं होगी। तो दोस्तों मैं अब आपको whatsapp पे लेके चलता हूँ, जिससे आप whatsapp पे लेके चलता हूँ। जैसे मैंने whatsapp खोला, मेरे को जैसे इमेज भेजनी है तो जैसे आप कैसे क्या करते हैं, इमेज को भेजते हैं तो फिर आप यहाँ पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर गैलरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ गैलरी के ऑप्शन पे आप जाते हैं। गैलरी के ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ पर आप कोई भी इमेज सेलेक्ट करके किसी को भेजते हैं। जैसे मैंने ये इमेज कर, सेलेक्ट करके यहाँ पर मैंने किसी को भेज दी। ऐसे ही आप किसी को इमेज भेजते हैं तो ऐसे भेजते हैं। तो मैं आपको दोनों तरीके से भेज के दिखा रहा हूँ, दोनों ही तरीके से चेक करके बताऊंगा कि quality पर क्या इफ़ेक्ट पड़ेगा। दोनों ही इमेज की साइज़ दिखाऊंगा, दोनों ही इमेज की quality मैं आपको चेक करवाऊंगा। तो दोस्तों आप इस तरीके से इमेज को न भेजकर अब मैं आपको जो बता रहा हूँ तरीका, उस तरीके से इमेज को आपको सेंड करना है, जिससे कि आपकी इमेज की quality बिल्कुल भी डिक्रीज़ नहीं होगी। और यह फीचर्स कब काम आता है, जब आप कोई भी इमेज है, कोई भी इमेज को आप किसी फोटोग्राफर या किसी को भेजते हैं कि आपको वो इमेज को प्रिंट करवाना है, तो फिर आप जब इस तरीके से भेजते हैं तो आपकी क्वाल-, इमेज की quality बिल्कुल बिगड़ जाती है और आप जिस quality में इमेज को प्रिंट करवाना चाहते हैं उस quality में इमेज प्रिंट नहीं हो पाती है। तो दोस्तों इस तरीके से भेजकर आप अपनी इमेज का प्रिंट भी अच्छी तरीके से निकाल सकते हैं। जो इमेज की quality है उसी इमेज की quality में आपको प्रिंट मिलेगा। तो दोस्तों आप क्या करना है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ये गैलरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस गैलरी के ऑप्शन में नहीं जाना है, बल्कि आपको यहाँ पर ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, document का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा इस कॉर्नर में। तो आपको यहाँ पर इस document के ऑप्शन पर क्लिक करना है। document के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी इमेज यहाँ पर देखनी है। आपकी इमेज के आपको अपनी इमेज का नाम को ध्यान रखना है कि आपकी इमेज किस नाम से है। तो मैं अपनी इमेज को यहाँ पर देख रहा हूँ, ये मेरी इमेज है जो एक पॉइंट एक एम बी की है।
तो यहाँ पर मैं इस इमेज को सेंड कर रहा हूँ और यहाँ पर आपको सेंड कर देना है। तो यहाँ पर सेंड करते हो आप इमेज को तो आपको यहाँ पर दिखाई देगी जेपीजी। तो आप यहाँ पर इस तरीके से इमेज को सेंड करते हैं तो इस इमेज की quality बिल्कुल भी डिक्रीज नहीं होगी। अभी मैं मेरा दूसरा मोबाइल ओपन करके आपको दिखाऊंगा जो मैंने ये इमेज भेजी है, मैं अभी दूसरे मोबाइल में ओपन करके आपको दिखा रहा हूँ। तो चलते हैं मेरे दूसरे मोबाइल की तरफ। तो दोस्तों अब मैं आपको वो इमेज दिखा रहा हूँ जो मैंने उस दूसरे मोबाइल से सेंड की थी। तो दोस्तों अब मैं whatsapp पे जा रहा हूँ। whatsapp ओपन करने के बाद मैं देख रहा हूँ कि जो मेरे को ये इमेज जो मिली हैं, पहले तो मैंने जो आप जिस तरीके से भेजते हैं उस तरीके से जो इमेज मैंने सेंड करी थी वो इमेज ये है। तो मैं आपको इस इमेज की quality चेक करवा देता हूँ पहले ये किस quality में इमेज मेरे को प्राप्त हुई है। तो दोस्तों ये देख पा रहे हो, अब आप यहाँ से आप इस इमेज की quality को चेक करेंगे तो यहाँ पर मैं आपको इस इमेज की साइज़ वगैरह दिखा रहा हूँ। यहाँ पर ये इमेज मेरे को 104 के बी की मिली है, जबकि ये इमेज 1.1 एम बी की मेरे उस मोबाइल में थी, दूसरे मोबाइल में। तो यहाँ पर इसकी साइज़ बिल्कुल डिक्रीज हो गई और इसका resolution भी कम हो गया, seven nine six into twelve eighty इसका resolution हो गया, जो कि इसकी quality बिगड़ चुकी है। अब मैं आपको दूसरे तरीके से, जिस तरीके से बिल्कुल भी quality डिक्रीज़ नहीं होगी उस तरीके से वो इमेज मेरे को यहाँ पर ये मिली है, इसको मैं डाउनलोड करता हूँ। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर भी साइज़ ये दिखा रहा है एक पॉइंट एक एम बी, लेकिन ये डाउनलोड होने के बाद मैं आपको इसकी साइज़ चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पर ये डाउनलोडिंग में थोड़ा टाइम लग रहा है। तो यहाँ पर ये डाउनलोड होने के बाद मैं आपको ये दिखाऊंगा कि इस इमेज की quality क्या है। तो ये यहाँ पर देखो आप, इस इमेज की quality 1.1 एम बी है, जो बिल्कुल भी डिक्रीज़ नहीं हुई, सेम टू सेम quality है। और यहाँ पर इसका resolution आप देख पा रहे हैं, सोलह सौ सतहत्तर इंटू छब्बीस सौ पचानवे, जो सेम resolution उस मोबाइल में इस इमेज का था, सेम टू सेम resolution इस मोबाइल में मुझे मिला है। तो दोस्तों आप भी अगर आपको सेम एच डी quality में इमेज को सेंड करना है तो इसी तरीके से सेंड कीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये फीचर्स बहुत पसंद आया होगा। तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इसी चैनल पर tech news और technology रिलेटेड न्यूज़ लाता रहता हूं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you, bye.